नमस्कार साथियों, अंतर्राष्ट्रीय स्तर के महत्वपूर्ण खबरों पर बातचीत करने के लिए हमारे साथ हैं एडिटर इन चीफ प्रबीर। तो प्रबीर, पश्चिम एशिया में जो उथल पुथल होता है उसके तार दुनिया के साम्राज्यवादी ताकतों से जुड़ते हैं। अभी हाल के कुछ दिनों पहले इजराइल ने तीन जगहों पर हवाई हमला किया, सीरिया, इराक और hezbollah के कैंपों पर। इसके पीछे क्या कारण था और आगे ये कहाँ ले जाएंगे?
देखिए, एक तो लगता है कि इसका संबंध अभी सीधा संबंध जो कह सकते हैं इजराइल के चुनाव के लिए है, क्योंकि netanyahu इस वक्त चुनाव में अच्छी स्थिति में नहीं है, उनके खिलाफ करप्शन की केसेस चल रहे हैं। तो जब भी इस तरह का चुनावी माहौल में हालत थोड़ा कमज़ोर होता है तो लोग जंग की एक आबहवा बनाते हैं, एक वातावरण बनाते हैं ताकि वोट शायद ज़्यादा मिले, क्योंकि जंग और नेशनलिज्म जुड़ा हुआ है, तो इसीलिए उस पर वोट का एक, उस पर वोट का एक ऊपर एक असर पड़ता है। तो मुझे लगता है ये भी वजह है कि क्यों इजराइल इस तरह से डिस्टेबलाइजिंग कार्रवाई कर रहा है, जिससे सिचुएशन बिगड़ सकती है किसी भी वक्त। तो आपने जो जिक्र किया उस पर एक हमला तो इराक के कैंप्स पे, इराक के अस्त्रागार पे हुआ है, वहाँ पर उनकी बारूद वगैरह था जिस पे विस्फोट हुआ है। अब इराक ये कह रही है सरकारी तौर पे, जो सीरिया में जिस जो इलाका एसडीएफ के पास है और अमेरिका के एक हिसाब से उस छत्र छाया के नीचे है, तो वहाँ से हमला इजराइल ने किया है। तो इस पे इराक और अमेरिका की संबंध में काफ़ी दरार आए हैं। दूसरा जो आक्रमण हुआ है वो लेबनान में हुआ है। लेबनान में एक्चुअली बेरूत के ऊपर hezbollah के एक दफ्तर के ऊपर एक ड्रोन को, ड्रोन का विस्फोट हुआ, जिस पे करीब साढ़े पाँच किलो उस पर एक्सप्लोजिव्स थे कह, था कहते हैं, और एक ड्रोन जो है वो नीचे जाके गिरा। तो ये दोनों ड्रोन बेरूत शहर के ऊपर हुआ है, तो कैंप्स पे नहीं हुआ है, शहर के ऊपर हुआ है। जो कैंप पे hezbollah का कैंप की जो बात कर रहे हैं आप, वो सीरिया में दमास्कस के दक्षिण में एक कैंप में अटैक हुआ जिसमें hezbollah के पांच लोग मारे गए हैं। तो ये hezbollah ऐसा शक्ति नहीं है जो इस तरह से मार सहन करता रहेगा। उसने ये कहा है कि हमारे ऊपर इस हमले का जवाब हम ज़रूर देंगे, और इसराइल को कब देंगे, कैसे देंगे वो अलग बात है, पर इसके जवाब हम ज़रूर देंगे। तो इसराइल और hezbollah के बीच में अगर जंग होता है फिर तो west asia के लिए तो ख़तरनाक है ही, पर लेबनान और इसराइल के भी इससे अच्छे नतीजा नहीं होगा, क्योंकि पिछले बार ये बात सही है कि 2006 में जब जंग हुआ था तो इसराइल में इसराइल ने लेबनान की पूरी इंफ्रास्ट्रक्चर को विध्वस्त कर दिया था, पर वो बॉर्डर से पाँच या छः किलोमीटर आगे नहीं बढ़ पाए थे और चौंतीस दिन की लड़ाई में चार हज़ार रॉकेट्स उस वक्त hezbollah में इसराइल के ऊपर वर्षाया था। इस वक्त hezbollah के पास कहते हैं कि डेढ़ लाख की लगभग रॉकेट्स हैं और उसमें करीब 200 ऐसे हैं जो कि भारी क्षति पहुँचा सकती है और वो इस वक्त प्रिसिशन गाइडेड भी हैं ताकि वो उसकी मार काफ़ी एक्यूरेट होगा जो पिछले बार नहीं था। इसराइल के पास बहुत सारे हथियार है ऐसे मिसाइल्स को गिराने का, उनका थ्री टियर उनका डिफेंस सिस्टम है। फिर भी अगर बड़े पैमाने पर रॉकेट अटैक होता है, मिसाइल अटैक होता है, तो सबको रोकना संभव नहीं है और खर्चा भी बहुत होता है। तो इसीलिए ये इसराइल के लिए भी इस तरह के इस वक्त जो है सिचुएशन ऐसा नहीं है जो पहले हुआ करता था, इसराइल मार के चला जाता था और उसको चैलेंज कोई कर नहीं सकता। hezbollah की 2006 की जंग से तब तो साबित हो गया है इसराइल के फोर्सेस के के लिए इतना आसान नहीं है hezbollah को काबू में लाना। और इस वक्त मिसाइल की ताकत को देखते हुए ख़ास तौर से प्रिसीशन गाइडेड मिसाइल्स जो उन्होंने पुराने रॉकेट्स को रेट्रोफिट किया है, उससे लगता है इसराइल भी इस वक्त जो है थोड़ा इसका आँच तो जंग का उसको अनुभव करना पड़ेगा। पिछले बार भी किया था, पर इस वक्त इसका ये शक्ति इस hezbollah का काफ़ी ज़्यादा है। उन्होंने कहा है हमारे ऊपर अगर वार करेंगे तो हम आपका इस बार आपकी इंफ्रास्ट्रक्चर को विध्वस्त करेंगे, जिस पे डिमोना न्यूक्लियर रिएक्टर भी है, तो आपके लिए ये आसान नहीं होगा। हम ये बात सही है कि hezbollah काफ़ी उनको नुकसान होगा, लेबनान को बहुत बड़ा नुकसान होगा, पर इजराइल भी बचेगा नहीं, ये उनका कहना है। और माइकल आउन जो लेबनान के प्रेसिडेंट है, वो बहुत कड़ा कड़ी निंदा किया है इसराइल की इस बेरूत पे इस तरह का हमला का। तो लेबनान की जनता भी इस वक्त hezbollah के पीछे है, लगता है इसराइल के इस आक्रमण के खिलाफ।
इदलिब की तरफ जाने वाली मुख्य सड़कों पर सीरिया सरकार के सैनिकों का इस समय कब्जा हो गया, तो इसका क्या प्रभाव पड़ेगा?
देखिए, अभी तक जो आप सड़क की बात कर रहे हैं वो एम फाइव हाईवे है जो हमा शहर को अलेपो शहर से जुड़ जोड़ता है, तो वो अभी भी पूरा कब्जे में नहीं आया, उसका एक हिस्सा कब्जे में आया है। और जो इदलिब जो प्रदेश है, उनके प्रांत है, उस प्रांत में लगता है कि सीरिया के सैनिक अभी आगे बढ़ रहे हैं। उन्होंने खान शैखून करके एक जगह है, जो शहर है, उस पर उन्होंने कब्जा किया है, तो काफ़ी आगे बढ़े हैं। पर अभी भी इदलिब का एक बहुत बड़ा हिस्सा इस वक्त अलकायदा या आइसिस नुमा शक्तियों के पास है।
यहाँ पर अलकायदा जैसी शक्तियों की ताकत ज़्यादा है। तो ये अभी भी इदलिब में वो वहाँ पर जमे हुए हैं और उनके पीछे टर्की का एक, क्या कह सकते हैं, एक तरफ से हाथ उनके पीछे है। टर्की ने जब समझौता किया था, अस्ताना समझौता जिसे कहते हैं, सीरिया, Russia और ईरान और टर्की के बीच पे हुआ था। ईरान तो खैर उसमें प्रेजेंट नहीं था, पर सॉरी सीरिया उसमें प्रेजेंट नहीं था, ईरान, Russia और टर्की के बीच में हुआ था। तब इदलिब के बारे में ये कहा गया था ये टर्की की जिम्मेदारी होगा वहाँ से अलकायदा मुक्त करने की, और वहाँ पर एक डीमिलिटराइज्ड जोन भी बनाया गया था इदलिब और दूसरे सीरिया की जो सरकार के पास जो जगह है उसके बीच में, जो टर्की के कब्जे में था। पर टर्की इसको सीरिया शक्ति की सामरिक सेनाओं से बाहर रखा, पर इदलिब में कोई कदम ऐसा नहीं उठाया अलकायदा के खिलाफ। तो अब जो है लगता है कि Russia और ईरान भी इस बार सीरिया के साथ हैं कि बहुत वक्त दिया हमने टर्की को, करीब छः सात महीना हो गया टर्की कोई कदम उठा नहीं रहा है। तो यहाँ से फिर जो है स, स, ये खतरा है कि फिर अलकायदा फोर्सेस दूसरे जगहों पे आ सकते हैं। तो इसको ख़त्म करना है और एलेपो को पूरी तरह से कनेक्ट करना है हमास के साथ, हमास शहर के साथ। तो एम फाइव को कैसे मुक्त किया जाए उसके लिए तो कोशिश कर ही रहे हैं, पर इसके साथ साथ ये भी है कि इदलिब पर धीरे धीरे कैसे कब्जा किया किया जाए। तो लटाकिया की तरफ से भी और दूसरी तरफ से भी सेनाएं बढ़ रही है ताकि एक तरफ से एक चारों तरफ से घेर के एक एक पॉकेट को इस तरह से धीरे धीरे समाप्त किया जाए ताकि स्टेज वाइज वो इदलिब को अपने कब्जे में लाए। लगता है टर्की जो कुछ इसके बारे में बातचीत के प्रोटेस्ट किया था, अपना सेना भी भेजने की कोशिश किया था, लग तो नहीं रहा है कि इससे आगे बढ़ेगा। तो मेरे ख्याल से टर्की इस चीज़ को मेरे ख्याल से उसको स्वीकार ही करना पड़ेगा, क्योंकि रूस के साथ लड़ाई करना और अमेरिका के साथ लड़ाई करना एक साथ संभव नहीं है। अमेरिका के साथ जो ईस्टर्न सीरिया में जो लड़ाई उन अमेरिका और टर्की के बीच में है, वो एसडीएफ इलाका जो कहते हैं, कुर्दिश ताकतों के पास जो इलाका है, वो काफ़ी बड़ा हिस्सा है जिसमें तेल है काफ़ी, वो पूरा इस वक्त अमेरिका के छतरी के नीचे है, कहते छत्र छाया में है। तो यह जो जगह है, यहाँ पर तेल भी है सीरिया की, तो ये जगह में नॉर्दर्न बेल्ट जो है उस पर कुर्दिश लोग ज़्यादा हैं, तो उस जगह को टर्की अपने कब्जे में लाना चाहते हैं, क्योंकि कुर्द कुर्दिश ताकतों को वो टेररिस्ट ताकत मानते हैं। तो अमेरिका और टर्की के बीच में इस पे बातचीत चल रही है कि इसको कैसे टर्की को यहाँ आने दिया जाए, और इसीलिए कुर्दिश ताकत भी अब जो है सीरियन सरकार से बात करना शुरू किया है कि हम ऑटोनॉमी हमें दे दो और हम आपके साथ रहेंगे। तो यहाँ क्या होगा बताना बड़ा मुश्किल है। तो अमेरिका टर्की के बीच में एक समझौता होगा या लड़ाई होगा या टेंशन रहेगा, एक सवाल ये है। Russia, ईरान, सीरिया और टर्की के बीच पे क्या संबंध रहेगा, ये भी देखने की बात है, क्योंकि टर्की इस वक्त Russia ईरान के साथ कुछ हद तक था इन सब सवालों पे, और बीच में इसराइल तो है ही, बीच बीच में जंग की धमकी या अटैक्स करना सीरिया सीरिया के ऊपर ये कह के कि ईरानी शक्ति यहाँ पर है, हम उनको पनपने नहीं देंगे। तो ये लड़ाई तो सीरिया में एक तरह से चल ही रहा है, पर लग रहा है अब जो है इसको इदलिब में जो सीरियन अरब आर्मी जिसे कहते हैं, सर, सरकार की सेनाएँ इदलिब पर कब्जा जमाने के लिए अभी तैयार है, और उस जंग में पहला पहला कदम जो है उनको सफलता मिली है। खान शायखून खान शायखून शहर को उन्होंने अपने कब्जा भी किया है, एक काफ़ी बड़ा पॉकेट को अपने कब्जे भी किया है। देखना पड़ेगा आगे इस पर क्या होता है, और ख़ास तौर से टर्की का भूमिका इदलिब में क्या रहेगा, एक बहुत बड़ा सवाल है।
इस खबर को और व्यापक तरीके से समझने के लिए, स्पष्ट तरीके से, हम हमेशा सोचते हैं, हिंदी पाठक सोचता है कि इजराइल और फिलिस्तीन में लड़ाई चलती है, सीरिया का वार, लेकिन इसमें सीरिया, लेबनान, टर्की, अमेरिका, ये सब ताकतें जुड़ती हैं। तो अगर इनके समीकरण अगर संक्षिप्त में आप बता दें।
देखिए, कई तरह की इसमें फोर्सेस शामिल है, पर मुख्य रूप में अमेरिका और इसराइल एक एक्सिस बनाए हुए चल रहा है। दूसरी तरफ इस वक्त Russia, चीन, ईरान एक साथ है कि इनको अमेरिका की हेजमनी को, जो प्रभुत्व को इस इलाके से वो हटाना चाहते हैं, चाहते हैं कि दूसरे मुल्क जो है अपना आज़ाद राजनीति अपनाएं। टर्की का भूमिका कुछ हद तक दुगला भूमिका है, वो कभी अमेरिका को नेटो का पार्ट भी है, और इस वक्त नेटो खासतौर से अमेरिका के साथ उसका एक टेंशन है, खासतौर से पहले कू हुआ था, इसीलिए जिस कू के पीछे वो समझते हैं अमेरिका का हाथ था। तो इसीलिए टर्की का एक बीच बीच कभी इधर कभी उधर का स्थिति है, पर इस वक्त लगता है कि Russia से झगड़ा करना नहीं चाहते। तो इसमें मुख्य शक्तियां अभी भी इस west asia में एक तरह ईरान है और उसकी एलाइज, एलाइज यमन में हूतीज है, इधर आपके लेबनान में hezbollah है, सीरिया में सीरियन सरकार है, और इराक की जो सरकार है उस पे उसके अंदर भी ईरानी शक्तियों की, ख़ास तौर से उनकी जो मिलिशियाज है वो काफ़ी हद तक ईरान के क्या कहते हैं, उनके साथ संबंध ईरान के बहुत अच्छे हैं। ये सब देखते हुए इस वक्त ईरान इस इलाके में अपना प्रभाव बढ़ाया बढ़ाया हुआ है और जो शक्तियाँ इसराइल के साथ थी एक तरह से कमज़ोर पड़ रही है। इसको देखते हुए इसराइल और अमेरिका का लग नहीं रहा है कि west asia पे जैसे पूरे कब पूरे तरह से कब्जा पहले रखे हुए थे रख पाएंगे। उनका एलाइज जो है सऊदी अरेबिया जी यमन में लड़ाई कर रहे हैं, हूतीस उनके ऊपर वार किया है मिसाइल से और ये ड्रोन से उनके अंदर जाके हमला कर रहे हैं अभी, तो वहाँ सऊदी भी कुछ हद तक काफ़ी क्या कहते हैं, चार साल की जंग के बाद भी इतना सारे सामरिक सामान लेके भी आगे नहीं बढ़ पा रहे हैं। तो यू अरब एमिरेट्स है, यूनाइटेड अरब एमिरेट्स है, वो भी यमन के युद्ध से पीछे हट रहे हैं। इसको देखते हुए लग नहीं रहा कि इजराइल और अमेरिका का इस वक्त ईरान को जो कॉर्नर करने की कल्पना थी, परिकल्पना थी, वो आगे बढ़ पा रही है। और ईरान जब तक स्ट्रेट्स ऑफ हॉर्मुज पे अपना कब्जा बरकरार रख सकता है, तब तक उसके पास ये ताकत है कि उसको इस तरह से कोने में ले जाना दूसरी ताकतों के लिए संभव नहीं है। तो मुझे लगता है कि इस इलाके में अमेरिका और इसराइल की जो राजनीति रही है वो विफल होने के रास्ते पे है। वक्त की बात है जिसके बाद इन मुल्कों की, उन उस इलाके के मुल्कों की भविष्य खुद ही निर्धारित करेंगे। और जो एक कलेक्टिव सिक्योरिटी की बात इस वक्त Russia ईरान कर रहे हैं, उस पर दूसरे ताकत भी शामिल होंगे, क्योंकि इसके अलावा इस रीजन का बाहरी शक्तियों से चलाना ये संभव नहीं है, ना कि कभी इस तरह के किसी जगह पे लंबे अरसे तक ऐसी राजनीति चल सकती है। तो मेरे ख्याल से उन्नीस सौ करीब अड़तालीस से पचास से जो राजनीति चली है, इस इलाके का तेल पर अमेरिका का कब्जा, इस इलाके पर अमेरिका का छत्र छाया, इसराइल के दादागिरी, ये सब जो है धीरे धीरे कम होने की आसार नज़र आ रहे हैं। तो मुझे लगता है कि काफ़ी परिवर्तित स्थिति में west asia पहुंच रही है, पर ये आसानी से नहीं होगा। इसके लिए काफ़ी क्या कहते हैं, प्रयत्न करनी पड़ेगी शक्तियों की, काफ़ी जंग जिद्दो जिहाद यहाँ पर होगी, सिर्फ अलकायदा के जिहाद नहीं दूसरों को भी। तो ये देखना पड़ेगा कैसे होती है, पर लग तो रहा है कि west asia इस वक्त परिवर्तन के मुख पे है।
शुक्रिया इस विषय पर हमसे बातचीत करने के लिए। थोड़ा मुश्किल है, लेकिन पश्चिम एशिया में अंतर्राष्ट्रीय छेड़खानियाँ कम हो रही हैं। देखते रहिए न्यूज़ क्लिक।